Hello friends, आपका मेरे channel Shilpa's kitchen and recipes में स्वागत है। आज मैं एक हेल्दी और टेस्टी babyfood की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जो ना केवल बच्चों का वजन बढ़ाएगा बल्कि मानसिक और शारीरिक विकास के लिए भी मदद करेगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। हेल्दी babyfood बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे दो छोटा चम्मच दलिया लिया है। इसमें हम पानी डालेंगे और दलिया को तीन से चार बार पानी से अच्छे से साफ़ कर लेंगे। दलिया को पानी से अच्छे से साफ़ करने के बाद इसमें हम वापस से पानी डालेंगे और इसे साइड में रख देंगे। अब एक दूसरे बाउल में एक खजूर लेंगे और खजूर का जो बीज है वो हम निकाल देंगे। खजूर इस रेसिपी में ना केवल मिठास का काम करेगा बल्कि बच्चों में आयरन की कमी को भी दूर करेगा, क्योंकि खजूर में आयरन प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। अब इसमें चार से पाँच किशमिश, दो काजू और दो बादाम ऐड करेंगे। इसमें भी हम पानी डालेंगे और ड्राई फ्रूट्स को पानी से अच्छे से एक से दो बार साफ़ कर लेंगे। ड्राई फ्रूट्स को पानी से अच्छे से साफ़ करने के बाद इसमें हम वापस से पानी डालेंगे और इस दलिया और ड्राई फ्रूट्स को दो से तीन घंटे के लिए भिगो के रख देंगे। तीन घंटे के बाद बादाम के जो छिलके हैं उसे हम इस तरीके से हटा देंगे और एक मिक्सी के जार में डालेंगे और साथ ही बाकी के ड्राई फ्रूट्स को भी डाल देंगे और इसी के साथ भीगा हुआ दलिया को भी ऐड कर देंगे। अब इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और स्मूथली ग्राइंड कर लेंगे। ग्राइंड करने के बाद हमें यह मेक श्योर करना है कि इसमें कोई ड्राई फ्रूट्स का बड़ा सा टुकड़ा रह ना जाए। अब इसे हम एक पैन में डालेंगे और साथ ही इसमें एक कप दूध ऐड करेंगे। एक साल से छोटे बच्चों के लिए आप यहाँ पे फार्मूला मिल्क लें। गैस का फ्लेम हम लो टू मीडियम पे रखेंगे और इसे लगातार चलाते हुए आठ से दस मिनट के लिए पका लेंगे ताकि इसमें कोई लम्स ना बने। और हेल्दी और टेस्टी babyfood बनकर तैयार है। इसे हम थोड़ा सा पतला ही रखेंगे क्योंकि यह ठंडा होने के बाद थोड़ा सा गाढ़ा हो जाता है। जब दलिया थोड़ा सा ठंडा हो जाए उसके बाद ही इसे बच्चों को खिलाएं और स्टार्टिंग में हमेशा थोड़े से क्वांटिटी से ही शुरुआत करें। रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं और एक नई रेसिपी के साथ।